ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। फिर बेनकाब हुआ संघी चेहरा। क्या धर्म मज़हब के नाम पर देश को बांटने का मंसूबा यूनिवर्सिटी के तलबा नाकाम करेंगे? जेएनयू में जिस तरह नकाब पोश गुंडे हथियार के साथ दाखिल होते हैं और गुंडागर्दी का नंगा नाच किया जाता है, इसे पूरी दुनिया में देखा गया है। संघी विचारधारा की जानिब से की जाने वाली हर साजिश अब भारत में नाकाम होती नजर आ रही है। आखिर इस नकाब के पीछे असली चेहरा किसका है वो भी खुलकर सामने आए। आखिर इन्हें नकाब पहनाने की जरूरत क्यों पड़ी और आए दिन फसाद में भी नकाब पहनकर हमला करना और किसी और को इसका जिम्मेदार ठहराना, यही तो मौजूदा हुकूमत में चल रहा है। लिहाजा भारत के साथ दुनिया भर में इस गुंडागर्दी की पुरजोर अल्फाज में मजम्मत की जा रही है। इस हमले को दिल्ली इंतखाबात के पस मंज़र में भी देखा जा रहा है। मुखालिफ पार्टियों का कहना है कि भाजपा संघ के पास अब सिवाय तशद्दुद के कोई रास्ता नहीं बचा है। इन्हें हिंदू मुस्लिम या पाकिस्तान का सहारा हर बार लेना पड़ता है, क्योंकि झारखंड की हार के बाद अब तो दिल्ली भी मोदी सरकार हारने जा रही है। खून खराबा फसाद यही एक सहारा अब भाजपा हुकूमत के लिए बचा हुआ। पर देखा यह भी जा रहा है कि मोदी सरकार और अमित शाह की हार की बुनियाद पर जिस तरह का नफरत फैलाने की साजिश हर रोज की जा रही है, इनके मंसूबों को तलबाओं ने खाक में मिलाना शुरू किया हुआ है और यही मोदी शाह के लिए मुसीबत बनी हुई है। एन आर सी सी ए ए को लेकर देश भर में एहतजाज हुए, जिसमें तकरीबन 25 अफरादों की जान चली गई। खास बात यह भी रही कि सिर्फ भाजपा इख्तदार रियासतों में ही फसादात बर्पा हुए। इसका मतलब यह हुआ कि भाजपा इख्तदार रियासत में कहीं तो गलती हुई है, जिसके कई वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। जामिया मिलिया में जिस कदर पुलिस के लिबास में आरएसएस के गुंडों का दाखिल होना या फिर यूपी पुलिस के लिबास में संघी कारकुनान ने घरों में घुसकर यह कह देना कि मुसलमानों को घरों को छोड़ना होगा, यह हमारी प्रॉपर्टियां हैं, यह जाहिर करता है कि जो हर अमन पसंद एहतजाज को तशद्दुद में तब्दील करने वाले नकाबपोश कोई और नहीं बल्कि संघी हैं। योगेंद्र यादव ने बजरंग दल आरएसएस का सीधे दखल होने की बात कही तो गौरव वल्लभ ने भी कहा कि जिस कदर जेएनयू में 100-150 गुंडे हथियार के साथ दाखिल होते हैं और पुलिस अंदर दाखिल होने तक खामोश रहती है, यह साफ होता है कि ये भी यूपी के गुंडे हुकूमत के इशारों पर ही वहां तक पहुंचे और उन्हें इजाजत दी गई ताकि यह पहले से तयशुदा था और अपनी दादागिरी को वो कायम ही रखना चाहते थे। कई सवालात हैं, लेकिन कई सवालात के जवाब सिर्फ एबीवीपी संघ और इनकी गुंडागर्दी की तरफ ही जाते हैं। अब तो कई चेहरे साफ हो चुके हैं, जिन्होंने भी चेहरे पे नकाब पहन पहनकर गुंडागर्दी की है, इनके चेहरे बेनकाब होते जा रहे हैं। जैसा कि तकरीबन मुल्क में धर्म के नाम पर बांट कर सियासी रोटियां सेकने का काम मोदी योगी शाह की जानिब से किया जा रहा था, इसे कहीं तो भारत के संविधान को, देश के आइन को बचाने की जिम्मेदारी तलबा व तालिबात के ने अपने कंधे पर ली है। कहते हैं जालिम का जुल्म ज़्यादा दिन तक नहीं चलता, खुदा किसी न किसी को खड़ा कर ही देता है। लिहाजा देश की मौजूदा हालात को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि अब लोकतंत्र जमहूरियत को ख़त्म किया जाएगा, संविधान को बदल दिया जाएगा, मनुस्मृति को लाया जाएगा। और वैसे भी भाजपा संघ परिवार की जानिब से कहा जा रहा था कि आने वाले इंतखाबात नहीं होंगे। खुद भाजपा के साक्षी महाराज ने यह कहा था कि देश अब हिंदू राष्ट्र होगा और 2024 के चुनाव नहीं होंगे। पर छात्र आंदोलन यानी तलबाओं की इस एहतजाजी तहरीक ने उम्मीद की रोशन नज़र आ रही है। अपने आप को चाणक्य समझने वाले अमित शाह को भी समझ में नहीं आ रहा कि इस आखिर छात्र आंदोलन को कैसे रोका जाए। और दिल्ली में आम आदमी पार्टी की हुकूमत फिर से इक़्तिदार पर आती नजर आ रही है, लिहाजा इसी बौखलाहट में खून खराबे की सियासत खेली जा रही है, ऐसा विपक्ष का कहना है। नकाब के पीछे छिपे संघी चेहरे बेनकाब होते जा रहे हैं। अभी तक एबीवीपी के तकरीबन चेहरों की पहचान हो चुकी है, पर क्या वाकई इन पर कार्रवाई होगी, यह भी एक सवाल खड़ा किया जा रहा है, क्योंकि हुकूमत के इशारे पर यह तमाम जो तशद्दुद नफरत फैलाने की साजिश पिछले कई सालों से जब से मोदी हुकूमत आई है, इसी तरह का काम जो जारी है वो भी यहाँ पर जारी था। तो लिहाजा इन एबीवीपी के गुंडों पर कितनी कार्रवाई होती है, एक सवाल है और इस पर सवाल पूरे विपक्ष की जानिब से किया जा रहा है। जेएनयू के चांसलर पर भी सवाल खड़े किए जा रहे हैं, क्योंकि पूरे देश से कई सारे इल्मी सियासी माहिरीन ने हालात को जानने के लिए और जख्मियों की इयादत के लिए जेएनयू कैंपस में पहुंचे, पर कैंपस के अंदर ही रिहाइश पजीर चांसलर बाहर ही नहीं आए। इसका मतलब कहीं तो कुछ मिली भगत है, ऐसा शक भी किया जा रहा है। एबीवीपी के गुंडों ने दाखिल होकर बेरहमी से तलबाओं को पीटते कई वीडियोस वायरल हुए। तलबाओं की हिम्मत को भी दाद देनी पड़ेगी कि पुलिस अफसरान को बेखौफ होकर सवाल किया जा रहा है और पुलिस अफसरों के चेहरे पर किसी इशारे पर काम करने की दास्तान नजर आ रही है। जो भी हो, पर इतना जरूर कहा जा सकता है कि नकाब के पीछे छिपे संघी चेहरे बेनकाब हो चुके हैं और लगता है कि देश की दिशा को बदलने की हिम्मत देश के नौजवानों में ही होती है और वह अपनी जिम्मेदारी शायद निभा रहे हैं, जिससे सांप्रदायिक ताकतें परेशान हैं, क्योंकि धर्म के नाम पर देश को बांटने का ख्वाब हो सकता है अब शायद मुकम्मल नहीं हो पाएगा। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।